प्रिय दर्शकों नमस्कार, मैं पंडित GSkaushik आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel GS Gharit Kaushik में। आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना जो लंबे समय से पूरी नहीं हो रही है, बहुत सारा प्रयास आप कर चुके हैं, बहुत सारी मेहनत कर रहे हैं, उपाय भी कर चुके हैं, व्रत भी कर चुके हैं, पाठ पूजाएं भी आप करवा चुके हैं, लेकिन पूरी ही नहीं हो रही है, तो आज आपको एक आजमाया हुआ उपाय बताता हूं। आपकी जो मनोकामना है वो आपकी नौकरी को लेकर के हो सकती है। आप काफ़ी समय से प्रयास कर रहे हैं, परीक्षाएं दे रहे हैं, लेकिन आपको सफलता नहीं मिल पा रही है। आपकी जो मनोकामना है वो व्यापार को लेकर के हो सकती है। आप व्यापार में भी सफल नहीं हो पा रहे हैं, आपको घाटा लग रहा है, अच्छा खासा लाभ आपको प्राप्त नहीं हो रहा है। आपकी जो मनोकामना है वो आपके फंसे हुए धन को लेकर के भी हो सकती है। किसी ने आपसे धन मांगा, आपने दे दिया, लेकिन वापस नहीं आ रहा है। आपकी जो मनोकामना है वो कर्जे को लेकर भी हो सकती है। आपने किसी से कर्जा लिया, आप वो कर्जा चुका नहीं पा रहे हैं, जिन्होंने आपको कर्जा दिया है वो अब आपको परेशान कर रहे हैं। आपकी मनोकामना आपके बच्चों की शादी को लेकर के भी हो सकती है। आपके बच्चे शादी के लायक हो चुके हैं, लगातार शादी में देरी चल रही है, कहीं पर भी बात फिक्स नहीं हो रही है। आपकी जो मनोकामना है आपके बच्चों के भविष्य को लेकर के हो सकती है, आपके बच्चों के स्वभाव को लेकर के हो सकती है। आपके बच्चों का मन चिड़चिड़ा हो गया है, आपके बच्चे रास्ते से भटक गए हैं, गलत गलत रास्ते का चयन उन्होंने कर लिया है, आप उन्हें समझाते हैं लेकिन वो गुस्सा हो जाते हैं। आपकी जो मनोकामना है वो आपके घर में बने हुए कलह कलेश को लेकर के हो सकती है। आपके घर में जितने भी लोग रहते हैं एक दूसरे की भावनाओं को नहीं समझते हैं, एक दूसरे को कोसते रहते हैं, एक दूसरे पर गुस्सा होते रहते हैं। आपकी जो मनोकामना है वो आपके धन को लेकर के हो सकती है। आपके घर में धन टिक नहीं पा रहा है, बरकत नहीं हो रही है, या फिर आपकी मनोकामना आपके घर को लेकर के हो सकती है। काफ़ी समय से आप सोच रहे हैं कि हम नया घर बनाएं, नया घर बनाएं, लेकिन वो शुभ घड़ी, वो शुभ समय आ ही नहीं रहा है। आपकी मनोकामना किसी बीमारी को लेकर के हो सकती है। बहुत सारा पैसा बीमारी पर चला जाता है लेकिन उसमें भी राहत नहीं मिल रही है। तो कोई भी मनोकामना आपकी हो सकती है। यदि आप ये उपाय कर देते हैं तो यकीन मानिए बहुत जल्द इन समस्याओं से आपको छुटकारा मिलेगा और आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। उपाय बताऊं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इसी प्रकार की नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं। तो प्रिय दर्शकों, अब आप उपाय सुन लीजिए, इसको थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिए। पहले तो आप ये जान लीजिए ये उपाय आपने करना कब है। वैसे तो ये उपाय किसी भी सोमवार के दिन किया जा सकता है, पंचमी के दिन किया जा सकता है, प्रदोष व्रत के दिन भी ये उपाय किया जा सकता है, लेकिन यही उपाय किसी विशेष मुहूर्त में किया जाए तो बहुत जल्द फलीभूत होता है। इसका जो रिजल्ट है वो शत प्रतिशत देखने को मिलता है। तो एक ऐसा ही शुभ मुहूर्त बन रहा है 5 दिसंबर 2022 सोमवार के दिन। प्रिय दर्शकों, इस दिन प्रदोष व्रत है और सोमवार का दिन है, तो क्या बन गया? सोम प्रदोष व्रत। तो आप यदि इस दिन ये उपाय करते हैं तो बहुत जल्द फलीभूत हो जाएगा। तो आपने ये उपाय 5 दिसंबर 2022 सोमवार के दिन ही करना है। और करना कब है? प्रदोष काल में करना है। अब प्रदोष काल का जो समय होता है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सूर्य अस्त होने से 30 मिनट पहले और 30 मिनट सूर्य अस्त होने के बाद, यानी कि 1 घंटा हो गया। ये जो 1 घंटा है इसी को प्रदोष काल कहा जाता है। तो आपने इस प्रदोष काल में ही इस उपाय को करना है। ये उपाय करने के लिए आपके पास होना क्या चाहिए? आपके पास होना चाहिए एक बेलपत्तर। बेलपत्तर बिल्कुल साफ सुथरा होना चाहिए, कटा फटा नहीं चलेगा। और क्या होना चाहिए? और होना चाहिए आपके पास थोड़ा सा शहद। अब ये बेलपत्तर और शहद दोनों चीजें लेकर के आपने किसी भी शिव मंदिर में चले जाना है। जाना कब है? मैंने आपको बताया प्रदोष काल में। तो शिव मंदिर में जाने के बाद आपने इस बेलपत्र की जो बीच वाली पत्ती है, इस पत्ती पर शहद लगाना है। देखिए, शास्त्रों की मान्यता के अनुसार एक बेलपत्तर में 33 कोटि देवी देवता निवास करते हैं। जो ये साइड वाली पत्ती होती है, एक पत्ती होती है ब्रह्मा की, एक होती है विष्णु की, और जो बीच वाली पत्ती होती है वो शंकर भगवान की होती है। तो इस बीच वाली पत्ती पर आपने शहद लगाना है। शहद लगाने के बाद शिवलिंग का जो ऊपर वाला हिस्सा है उसके ऊपर आपने उसको चिपका देना है और इसके ऊपर अपनी हथेली रख के 3 बार बोलना है ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। तीन बार ओम नमः शिवाय बोलकर अपनी मनोकामना का चिंतन करना है। आपने बोलना नहीं है, मन ही मन अपनी मनोकामना को दोहराना है। आपकी मनोकामना एक भी हो सकती है, एक से अधिक भी हो सकती है। चाहे आपकी मनोकामना कितनी ही क्यों ना हो, आपने सारी मनोकामना का चिंतन करना है अपने राइट हैंड की हथेली शिवलिंग के ऊपर रखकर। यदि ये उपाय आप करते हैं तो बहुत जल्द भोले बाबा की कृपा आप पर बरसेगी और आपकी जो मनोकामना है वो बहुत जल्द पूर्ण हो जाएगी। बड़ा आसान उपाय है, बस इतना सा उपाय आपने करना है। 5 दिसंबर सोमवार का दिन और प्रदोष काल में ये उपाय आपने कर देना है। यदि ये वीडियो आपको 5 दिसंबर तक नहीं मिलती है, प्रदोष काल तक नहीं मिलती है, तो फिर आगे कोई भी सोमवार आए उस दिन भी प्रदोष काल में ये उपाय किया जा सकता है। तो प्रदर्शकों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट भी करना और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आप हमसे जुड़े रहें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।